कैसे हैं आप सब? एक बार और आपके अपने YouTube channel beingphysics पे मैं prakash mishra आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने fluid mechanics की सीरीज स्टार्ट की थी आपके लिए, अब देखो सारे टॉपिक्स, पहले तो हमने हाइड्रोडायनेमिक्स कवर किए, फिर पहले हाइड्रोस्टैटिक्स कवर किया, फिर हाइड्रोडायनेमिक्स कवर किया। अब हाइड्रोडायनेमिक्स का ना लास्ट पार्ट एक तरह से आप समझ सकते हो, जिसमें हम लोग terminal velocity, equation of continuity, Torricelli's law वगैरह की बात करेंगे। इससे पहले के वीडियो में हमने बर्नौली थ्योरम के लिए आपको अलग से वीडियो दिया था, तो उन सारे वीडियोस को आप देख के फ्लूइड का एक कॉन्सेप्ट डेवलप कर सकते हो। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं terminal velocity की पहले तो, उसके बाद इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी की। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं terminal velocity को। देखो, terminal velocity को समझने के लिए विस्कस ड्रैग फोर्स, अब विस्कोसिटी क्या होती है, विस्कस ड्रैग फोर्स क्या होता है और उसमें जो फोर्स यूज होता है उसके लिए हमने stokes law पढ़ाया था। तो अगर आपने stokes law अभी तक नहीं देखा है तो आप stokes law का वीडियो देख के उस कॉन्सेप्ट को पहले समझ लीजिए, तब ये वीडियो आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। मान लो कि आपके पास किसी कंटेनर के अंदर विस्कस फ्लूइड है, ठीक है, विस्कस फ्लूइड इसके अंदर भरा हुआ है और आपने स्मॉल कोई स्फेरिकल बॉल इसके अंदर ऐसे डाल दिया, तो ये बॉल किधर जाना चाहेगी? ये बॉल जिसका मास m है ये नीचे की तरफ जाना चाहेगी। तो terminal velocity का मतलब क्या होता है कि when we drop any small spherical ball like object in a viscous fluid, the maximum constant velocity, क्या बोला मैंने, इसी को आपको बिल्कुल क्रैम कर लेना, दिमाग में बिठा लेना है, है कि नहीं? The maximum constant, the maximum constant velocity, the maximum constant velocity by which the ball, spherical ball और ऑब्जेक्ट कर लो आप, moves in the fluid. Max, ये वर्ड आपको बस समझना है, मैक्सिमम कांस्टेंट वेलोसिटी, जिससे कोई भी विस्कस फ्लूइड में कोई ऑब्जेक्ट को हम डालते हैं या बॉल को डालते हैं तो जिस वेलोसिटी से वो ट्रेवल करती है, उसमें चलती है, उस मैक्सिमम कांस्टेंट वेलोसिटी को हम कहते हैं terminal velocity. ठीक है, terminal velocity को हम ऐसे VT से रिप्रेजेंट करते हैं।
अब इसके लिए हम लोग फॉर्मूला लाना चाहते हैं कि एक्चुअली terminal velocity का ना एक्सप्रेशन क्या हो सकता है, फॉर्मूला क्या हो सकता है। तो आइए terminal velocity के फॉर्मूले को समझने की कोशिश करते हैं। देखो ये जो बॉल है जिसका मास m है, स्मॉल स्फेरिकल बॉल, ये विस्कस फ्लूइड के अंदर जा रहा है, तो जितना इसका वेट होगा वो नीचे ये एक्सर्ट करेगी। और ऑब्वियस है कि जब कोई भी फ्लूइड में कोई हम ऑब्जेक्ट को डालते हैं तो उस पर क्या लगता है, अपथ्रस्ट फोर्स लगता है ऊपर की तरफ। तो इस पे एक अपथ्रस्ट फोर्स ऊपर काम करेगा, अपथ्रस्ट काम करेगा इस पे। मान लो ये अपथ्रस्ट आपका T है, या अपथ्रस्ट आप इसको U से रिप्रेजेंट कर रहे हो अपथ्रस्ट फोर्स को। साथ ही इसका जो वेट होगा, वेट तो नीचे काम कर रहा है, बट इस पे जो विस्कस ड्रैग फोर्स होगा, क्योंकि आपने पढ़ा है ना stokes law में कि कोई भी ऑब्जेक्ट को हम डालते हैं तो उस पे एक 6 पाई ईटा आरवी के इक्वल एक अपथ्रस्ट फोर्स काम करने लगता है। अपथ्रस्ट फोर्स ना करके उसको हम समझे कि विस्कस ड्रैग फोर्स काम करने लगता है। तो विस्कस ड्रैग फोर्स अभी किधर काम कर रहा होगा, ऊपर की तरफ। अपथ्रस्ट फोर्स भी किधर काम कर रहा होगा, ऊपर की तरफ। जबकि वेट किधर काम कर रहा होगा, नीचे की तरफ। तो नीचे आपका वेट काम कर रहा है और ऊपर upthrust force plus viscous drag force आपका काम कर रहा है। क्लियर है? यानी ऊपर आपका काम कर रहा है upthrust force plus viscous force, और नीचे काम कर रहा है वेट ऑफ the ball और ऑब्जेक्ट जो कि विस्कस फ्लूइड के अंदर ट्रेवल कर रहा है। तो सबसे पहले अगर हम वेट की बात करें तो वेट का फॉर्मूला आप जानते हो mg, clear है? और आप मास को लिख सकते हो क्या, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, क्योंकि आप जानते हो ना density equal mass by volume. तो आप फिर मास को क्या लिखने वाले हो, मास को लिखने वाले हो आप density into volume into g. Clear? अच्छा, जो बॉल है ना वो स्फेरिकल है, तो स्फीयर की वॉल्यूम क्या होती है, 4/3 पाई are cube. और रेडियस आप मान लो कि जो यहाँ पे बॉल है स्मॉल स्फेरिकल बॉल, उसकी रेडियस क्या है, उसकी रेडियस है r। तो ये वॉल्यूम के जगह तो आप लिख दोगे 4/3 पाई are cube into g. और ये जो ऑब्जेक्ट है उसकी डेंसिटी को हम मान लेते हैं रो। जिस ऑब्जेक्ट से, जिस मटेरियल से ये बॉल बना है उसकी डेंसिटी हमने मान ली रो, और जो हमारा विस्कस फ्लूइड है उसकी डेंसिटी हम सिग्मा मान लेते हैं, या कुछ भी आप रो 1 रो 2 भी मान सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं। क्लियर है? तो ये आ गई हमारी किसकी, वेट आ गई इस बॉल की, जो कि जब ये बॉल विस्कस फ्लूइड के अंदर ट्रेवल कर रहा होगा तो इतना वेट वो नीचे की तरफ एक्सर्ट कर रहा होगा। क्लियर है? दूसरी बात क्या है कि हम अपथ्रस्ट फोर्स निकालना चाहते हैं, तो आप जानते हो कि जो अपथ्रस्ट फोर्स होता है वो किसके इक्वल होता है? वो होता है amount of water displaced by the object. Archimedes principle में इसका कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट को जब हम वाटर के अंदर डिप करते हैं तो वो अपने वेट के इक्वल वाटर को क्या करती है या लिक्विड को क्या करती है, डिस्प्लेस करती है। तो जो अपथ्रस्ट फोर्स होगा उसको भी हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। तो अपथ्रस्ट फोर्स को भी हम किसके टर्म में कैलकुलेट करेंगे, इसी टर्म में कैलकुलेट करेंगे, यानी वो होगी m into जी और फिर m के जगह डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, बट इस बार डेंसिटी क्या लेंगे, सिग्मा लेंगे, लिक्विड की डेंसिटी, और वॉल्यूम तो वही रहेगा 4/3 पाई r cube into g। ये आपका आ गया अपथ्रस्ट फोर्स। क्लियर है? अच्छा, जो लास्ट है ना F, वो क्या है, viscous force, viscous drag force. तो वो तो आपको याद होगा कहां से, stokes law से। stokes law में आपने पढ़ा था 6 पाई ईटा आर वी, जहां v क्या होता है, यही v है वो terminal velocity, वो कांस्टेंट वेलोसिटी जिससे फ्लूइड में, विस्कस फ्लूइड में वो बॉल नीचे की तरफ ट्रेवल कर रही है। R क्या है, रेडियस है बॉल का, ईटा क्या है, लिक्विड की कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है, और 6 पाई क्या है, कांस्टेंट है। क्लियर? अब आपको अपथ्रस्ट फोर्स मिल चुका है, वेट मिल चुका है और विस्कस ड्रैग फोर्स मिल चुका है, और आपको यह भी पता है कि ऊपर की तरफ विस्कस ड्रैग फोर्स और अपथ्रस्ट फोर्स काम कर रहा है और नीचे काम कर रहा है वेट। तो इक्विलिब्रियम के कंडीशन में इस डायग्राम से अगर इक्विलिब्रियम और बैलेंस कंडीशन की बात करें, बैलेंस कंडीशन की बात करें तो आपको यह समझ में आ रहा होगा कि बैलेंस कंडीशन के टाइम क्या होगा, upthrust force plus viscous force, viscous drag force equal to weight of the object और ball that is dipped inside the liquid. तो अपथ्रस्ट फोर्स के लिए आपने क्या पुट कर दिया, 4/3 पाई आर क्यूब, क्लियर है, sigma g plus viscous drag force आपका हो गया 6 pi eta r terminal velocity equal में वेट क्या हो गया, 4/3 pi rho r cube g। Clear है? हमें क्या चाहिए, हमें ये निकालना है, terminal velocity का फॉर्मूला फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, इस वाले टर्म को इधर शिफ्ट कर लेंगे, ये हमारा हो जाएगा 6 pi eta r terminal velocity equal, यहां हमारे पास 4/3 पाई are cube जी आ जाएगा कॉमन, क्योंकि इस टर्म को आप इधर लाओगे तो इन दोनों टर्म में क्या है, 4/3 पाई are cube common है, तो ये आपका, और जी भी कॉमन है, तो केवल बचेगा क्या, ये बचेगा density of the object minus density of the liquid, यानी रो माइनस सिग्मा। यहां से आप जो कैंसिल होने वाले टर्म्स हैं उसको आप कैंसिल कर दो, एक आपका पाई कैंसिल हो जाएगा, एक आपका रेडियस भी कैंसिल हो जाएगा, और चाहो तो इसको भी आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, वैसे मैं अगले स्टेप में कर दूंगा। 6 ईटा terminal velocity इक्वल, यहां बचा आपके पास 4/3 are square जी और density of the object minus density of the fluid और लिक्विड। अब ये आपको तो terminal velocity चाहिए, तो ये आपका अपॉन में आ जाएगा और ये कैंसिल होकर के ये आप चाहो तो 2 टाइम्स इसको 3 9, यानी terminal velocity आपका फाइनली आ गया 2/9 eta r square g density of object minus density of fluid. ये आपका आ गया terminal velocity. बहुत ही आसान है, terminal velocity को हमने समझ लिया है और terminal velocity का जो हमने फॉर्मूला लाया है वो है 2/9 eta r square g density of object minus density of fluid. तो terminal velocity वो कांस्टेंट वेलोसिटी होती है जिससे विस्कस फ्लूइड के अंदर, जिस फ्लूइड के अंदर फ्रिक्शन हो उस फ्लूइड के अंदर जब हम कोई ऑब्जेक्ट को डालते हैं तो जिस कांस्टेंट वेलोसिटी से वो मूव करती है वो कहलाता है आपका terminal velocity. क्लियर है? आइए अब terminal velocity को समझने के बाद देख लेते हैं आगे इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी का कॉन्सेप्ट। तो terminal velocity को समझने के बाद अब बारी हमारी इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी की। देखो इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा रेट फ्लो। रेट फ्लो मतलब जैसे कोई भी आपके पास पाइप वगैरह है तो इससे किस रेट से फ्लूइड बाहर आ रही है, ठीक है भाई, किस रेट से आ रही है। तो सपोज कर लो कि इस फ्लूइड, इस कंटेनर या पाइप के अंदर जो कि हॉरिजॉन्टली ऐसे मैंने रखा है, इसके अंदर जो फ्लूइड है उसका वॉल्यूम है V, ठीक, और इसको पूरा खाली होकर के जितने भी वॉल्यूम है या जितने भी लीटर इसके अंदर फ्लूइड है उस फ्लूइड को बाहर निकलने में लगा टाइम t। Clear? तो रेट ऑफ फ्लूइड फ्लो होता है Q और वो होता है आपका V by T, यानी rate of flow of fluid per unit time throughout the whole volume, यानी पूरे वॉल्यूम जो फ्लूइड का है उसको बाहर आने में कितना टाइम लगा। The rate of flow of fluid per unit volume, सीधा the rate of flow of fluid per unit volume, यानी एक टाइम में, एक सेकेंड टाइम में कितना फ्लूइड बाहर आ रहा है, वो कहलाता है उसका फ्लूइड फ्लो का रेट, जिसको हम लोग Q से डिनोट करते हैं, इसको फ्लो रेट कहते हैं।
फ्लूइड का फ्लो रेट। क्लियर है? अच्छा एक बात बताओ, वॉल्यूम को आप क्या लिख सकते हो? LBH लिख सकते हो ना, और L और B को क्या लिख सकते हो? एरिया, और ये आपका है हाइट। क्लियर? अपॉन में टाइम। समझ में आ रहा है? अब एक बात सोचो जरा, ये हमारे पास एरिया है, ये हमारे पास हाइट है और ये हमारे पास टाइम है। तो हाइट बेसिकली क्या होता है? हाइट एक तरह का समझो तो डिस्टेंस होता है, डिस्टेंस और टाइम। तो डिस्टेंस बाय टाइम यानी हाइट, हाइट बाय टाइम का मतलब डिस्टेंस बाय टाइम। तो डिस्टेंस बाय टाइम क्या होता है भाई? वेलोसिटी होता है। तो आप चाहो तो a into v भी लिख सकते हो। ये देखो, ये v और ये v अंतर, ये क्या है? वॉल्यूम है, और ये क्या है? वेलोसिटी है। तो आपको क्लियरली कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका है कि रेट ऑफ फ्लूइड फ्लो का मतलब होता है Q equal to A into velocity, area into velocity. किसी भी फिक्स्ड एरिया से किस वेलोसिटी से फ्लूइड बाहर आ रही है, या फिर यूनिट टाइम में कितना फ्लूइड का वॉल्यूम किसी कंटेनर या पाइप से बाहर निकल रहा है। इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं? फ्लूइड का फ्लो रेट कहते हैं। अच्छा, इसको इक्वेशन ऑफ डिस्चार्ज भी कहते हैं, इक्वेशन ऑफ डिस्चार्ज, क्योंकि आखिर डिस्चार्ज ही तो हो रहा है ना, फ्लूइड कंटेनर से या पाइप से बाहर निकल के आ रहा है, तो इसको हम लोग इक्वेशन ऑफ डिस्चार्ज भी बोल सकते हैं। क्लियर है? तो इसका यूज होता है इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में। तो आपको फिलहाल समझ में आ गया कि रेट ऑफ फ्लूइड फ्लो को हम लोग Q से डिनोट करते हैं, इसका फॉर्मूला होता है एरिया इंटू वेलोसिटी। क्लियर? या एक सीधा सीधा अगर हम ऐसे भी सोचें तो अगर टाइम यूनिट हो, पर यूनिट टाइम हो, तो पर यूनिट टाइम के केस में हम लोग वॉल्यूम को एरिया इंटू वेलोसिटी लिख सकते हैं पर यूनिट टाइम के केस में। जरूरत पड़ेगी लिख लेंगे। इक्वेशन ऑफ डिस्चार्ज आपको समझ में आ चुका है या फ्लो रेट का इक्वेशन आपको समझ में आ चुका है। अभी हम लोग बात कर लेते हैं इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी की। तो इसको लिख लो, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको इरेज कर रहा हूं। <clears throat> Equation of continuity को समझते हैं। देखो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी कहता क्या है? सपोज करो आपके पास एक इस तरह की पाइप है या फिर कोई भी कंटेनर है जो हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है, यहां पे एंट्री पॉइंट है और यहां पे एग्जिट पॉइंट है। एंट्री पॉइंट पे जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपका कितना है जी? A1, और एग्जिट पॉइंट पे जो आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो है A2। Entry point पे फ्लूइड की जो इंटर वेलोसिटी है ना एंट्री टाइम में, वो है V1, और एग्जिट टाइम इसकी वेलोसिटी हो जाती है V2। इस पूरे फ्लूइड कंटेनर में हमने सेम ही फ्लूइड डाला है और वो जो सेम फ्लूइड डाला है उसकी डेंसिटी तो सेम ही होगी, तो मान लेते हैं कि इसकी डेंसिटी रो है, और जो मास है फ्लूइड का इस पाइप के अंदर वो है m। Clear है?
अब देखो, पहले तो हम बात करेंगे at entry point. At entry point जहां से हम फ्लूइड को पाइप के अंदर अपने इस कंटेनर के अंदर या पाइप के अंदर इंटर करा रहे हैं फ्लूइड को, जो कि क्या है, ए है। तो ए पॉइंट पे अगर हम बात करें कि कितना फ्लूइड मेरा उस पाइप में इंटर हुआ है, यानी उसके वॉल्यूम की, तो आप जानते हो ना डेंसिटी इक्वल क्या होता है, mass into volume, mass by volume. तो यहां से मास ऑफ फ्लूइड आ जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और आप इसको लिख सकते हो एरिया इंटू वेलोसिटी, क्योंकि अभी अभी हमने सीखा है पर यूनिट टाइम के लिए, क्योंकि Q equal to क्या होता है, V by T, और इसी को हमने सॉल्व करके एरिया इंटू वेलोसिटी लाया था, ये वेलोसिटी है। और इस केस में जो टाइम होती है ना, per unit time, per unit time के लिए आप लिख सकते हो Q equal to A into V। तो बेसिकली ये आपको मिल गया मास एंट्री पॉइंट का density into area into velocity. लेकिन ये जो एंट्री पॉइंट पे है तो यहां पे आप इसको लिख दो रो, तो सही है, एरिया कर लो A1 और वेलोसिटी कर लो V1। ये हो गया आपका कहां पे, एंट्री पॉइंट पे। अब आप जरा एग्जिट पॉइंट की बात देख लो। किसकी बात देखो आप, एंट्री पॉइंट आपको समझ में आ चुका है। एंट्री पॉइंट पे जो आपकी मास ऑफ फ्लूइड है वो है rho area 1 into velocity 1, क्योंकि एंट्री पॉइंट पे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमने माना है A1 और एग्जिट पॉइंट पे माना है A2 और वेलोसिटी को माना है V1 और V2। तो बात कर लो एट एग्जिट पॉइंट। तो एग्जिट पॉइंट आपका क्या है जी, एग्जिट पॉइंट है आपका B। तो उसके लिए भी सेम मास निकालोगे तो क्या हो जाएगा आपका, डेंसिटी तो वही है, एरिया हो जाएगी 2 और वेलोसिटी हो जाएगी 2। अच्छा एक बात बताओ, कंजर्वेशन ऑफ मास से जितना अमाउंट ऑफ फ्लूइड आप एंटर करोगे किसी पाइप में उतना ही फ्लूइड तो बाहर आएगा, यानी लगभग मास कंजर्व होता है वहां पे। तो भाई ये दोनों मास आपस में क्या होगा, इक्वल। तो by comparing first and second अगर हम कंपेयर कर लें तो ये हो गया density A2 V2 equal density A1 V1। तो डेंसिटी से डेंसिटी आपका हो गया कैंसिल और आपको मिला A1 V1 equal A2 V2। इसका मतलब ये कहलाता है हमारा इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। क्या कहलाता है, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। और इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी आपको समझ में आ चुका कि जिस वेलोसिटी से और जिस क्रॉस सेक्शनल एरिया में आप फ्लूइड को एंटर कर रहे हो वो दूसरे तरफ यानी एग्जिट पॉइंट के तरफ उसके एरिया और वेलोसिटी के इक्वल होगी प्रोडक्ट की। आप इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी को सीधा सीधा याद करो, A1 V1 equal A2 V2। Clear है? तो आपको समझ में आ गया इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी, आपको समझ में आ गया terminal velocity. अब हम कोशिश करते हैं आपको कि समझा दे क्रिटिकल वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट थोड़ा। क्रिटिकल वेलोसिटी देख लेते हैं, उसके बाद फिर आगे की बात करेंगे। देखो क्रिटिकल वेलोसिटी से हमें पता चलता है nature of fluid flow. Fluid flow पे हमने एक अलग से आपको वीडियो दिया था जिसमें हमने बात की थी स्टेडी फ्लो, लेमिनार फ्लो और टर्बुलेंट फ्लो के बारे में। क्रिटिकल वेलोसिटी अगर डेफिनेशन की बात करो तो वो मिनिमम वेलोसिटी होती है जहां तक लिक्विड या फ्लूइड स्टेडी फ्लो करता है। इस वेलोसिटी के बाद लिक्विड टर्बुलेंट फ्लो बन जाता है। तो अगर डेफिनेशन की बात करो तो the minimum velocity up to which fluid flow is steady and above it it becomes turbulent. इस वेलोसिटी के बाद, क्रिटिकल वेलोसिटी के बाद फ्लूइड का जो फ्लो होता है ना वो हो जाता है टर्बुलेंट। इस वेलोसिटी तक वो रहता है स्टेडी फ्लो। और देखो ये जो है ना क्रिटिकल वेलोसिटी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है फ्लूइड के डेंसिटी के और उस पाइप के रेडियस के जिसमें ये फ्लो करती है, और साथ में ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के। क्लियर है? तो अगर इन तीनों को आप कंबाइन कर लेते हो तो क्रिटिकल वेलोसिटी आपका क्या हो जाएगा, ईटा रो आर, और इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटा के कांस्टेंट, न्यूमेरिक कांस्टेंट देंगे 1100। इसकी डायमेंशनल एनालिसिस से प्रूफ की जाती है, है ना। तो वो हम लोग याद करते हैं कि क्रिटिकल वेलोसिटी जो होती है वो होती है 1100 eta r rho. Definition भी क्लियर हो गया, the minimum velocity up to which fluid flow is steady and above it it becomes laminar, और सॉरी it becomes turbulent. मतलब इस वेलोसिटी के बाद तो जो फ्लो होती है ना काफी फास्ट हो जाती है, जिसको हम टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं। तो ये क्रिटिकल वेलोसिटी के फॉर्मूले से न्यूमेरिकल आते हैं, तो ये आप याद कर लेना। अभी तक हमने सारे कॉन्सेप्ट की बात कर ली है। इसके बाद जो फ्लूइड की वीडियो आएगी शायद वो लास्ट हो, उसमें हम लोग बात करेंगे वेंट्यूरीमीटर और टोरिसेलीज लॉ के बारे में। ये वीडियोस हाइड्रोडायनेमिक्स की हैं। हाइड्रोस्टैटिक्स के वीडियो अगर आपने नहीं देख रखे हैं और बर्नौली थ्योरम का वीडियो आपने नहीं देख रखा है तो आप इन वीडियोस को देख सकते हैं, जिससे फ्लूइड का टोटल कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो सके। इस उम्मीद के साथ बहुत thank you आपको।